इज़राइल को बड़ा झटका लगा है। netanyahu का गुरूर टूट गया है, क्योंकि इज़राइल जिसे hamas और hezbollah के खिलाफ सबसे बड़ी दीवार कहता है, उसको नसरल्लाह के लड़ाकों ने एक झटके में खत्म कर दिया। hezbollah का दावा है कि उसने इज़राइल के आयरन डोम को एक झटके में फोड़ दिया है। नसरल्लाह के लड़ाकों ने इज़राइल के आयरन डोम के दो सिस्टम तबाह कर दिए हैं। एक आयरन डोम की कीमत $100 मिलियन है। हिंदुस्तान की करेंसी में बात करें तो करीब 800 करोड़। मतलब hezbollah ने एक झटके में इज़राइल के 1600 करोड़ रुपए तबाह कर दिए। hezbollah का कहना है कि उसने उत्तरी इज़राइल के कबरी में उसकी बमबारी ने बड़ी तबाही मचाई। यहीं पर आयरन डोम सिस्टम तैनात था। यह बात पश्चिमी मीडिया भी बता रहा है और इसकी चर्चा अमेरिका में भी हो रही है, लेकिन इज़राइल ने इस पर पूरी तरह से चुप्पी साध रखी है। hamas के रॉकेट को रोकने वाला आयरन डोम इस वक्त संकट में है। हर हमले का मुंह तोड़ जवाब देने की धमकी देने वाले netanyahu ने आयरन डोम पर हुए हमले पर अब तक कुछ नहीं बोला है। हालांकि ये तो तय है कि इस हमले ने इज़राइल की टेंशन बढ़ा दी है, क्योंकि यही वो सुरक्षा कवच है जिसके बलबूते इज़राइल अपने लोगों की हिफाजत करता है। उसकी सीमा में आने वाले रॉकेट और मिसाइल को इज़राइल अपने इसी मिसाइल डिफेंस सिस्टम से मार गिराता है। 7 अक्टूबर को भी जब hamas ने करीब 5000 रॉकेट से हमला किया तो आयरन डोम ने बड़ी तादाद में रॉकेट मार गिराए थे। hezbollah जानता है कि रॉकेट इज़राइल पर बेअसर साबित होते हैं, इसलिए अब उसने एंटी टैंक मिसाइलों का सहारा लिया है। वो तोप से भी गोलाबारी कर रहा है। hezbollah लगातार इज़राइल के लिए सरदर्द बना हुआ है। पहले भी इसने एंटी टैंक मिसाइल सिस्टम से इज़राइल के मरकावा टैंक को निशाना बनाया और अब उसके निशाने पर आयरन डोम सिस्टम आ गया है। इससे पहले जब जब फिलिस्तीनी संगठन hamas ने रॉकेट से हमला किया है, आयरन डोम का सक्सेस रेट 95% से ऊपर रहा है। यानी हर 100 रॉकेट हमलों के बाद जब आयरन डोम की मिसाइल फायर की गई तो उसने 90 से ज्यादा रॉकेट को आसमान में ही रोक दिया। इसी वजह से इस एयर डिफेंस सिस्टम को लेकर दुनिया में मांग बढ़ने लगी। ये ज़ेलेंस्की की डिमांड लिस्ट में भी आ गया। आयरन डोम 4 किलोमीटर से लेकर 70 किलोमीटर दूर से हो रहे हमलों को रोक सकता है।
ये मिसाइल को भी रोक सकता है, ये रॉकेट के हमले भी रोक सकता है और तोप के गोलों को भी रोक सकता है। इज़राइल की ये हालत देखकर कह सकते हैं कि इन हमलों को रोकने के लिए आयरन डोम फेल साबित हुआ है और इस्तेमाल करने पर बहुत महंगा भी साबित होता है, क्योंकि 1 लाख रुपए की कीमत वाले रॉकेट या तोप के गोले को रोकने के लिए इससे 2 मिसाइल फायर की जाती है, जिनकी कीमत रेंज के हिसाब से 70 लाख से 1 करोड़ रुपए हो सकती है। यानी एक रॉकेट जिसकी कीमत 1 लाख रुपए भी नहीं, उसको रोकने के लिए इस हथियार की इतनी बड़ी कीमत हैरान करती है। अब खुद आयरन डोम पर हमले ने बता दिया है कि netanyahu का कोई डिफेंस सिस्टम पुख्ता नहीं है। दुनिया के सबसे बेहतरीन एयर डिफेंस सिस्टम माने जाने वाले आयरन डोम पर अटैक की खबर ने इज़राइल को 440 वोल्ट का करंट लगा दिया है। ये netanyahu के लिए भी बहुत बड़ा झटका है। लेकिन सवाल है कि अब netanyahu इन हमलों का जवाब कैसे देंगे। hezbollah के धमाके के बाद दो लोग बहुत ज्यादा टेंशन में हैं। गाजा और इज़राइल के बीच चल रहे युद्ध ने पूरे पश्चिम एशिया को तीसरे विश्व युद्ध के एपिसेंटर में तब्दील कर दिया है और इसकी वजह से दो ताकतें सबसे ज्यादा फिक्र में डूबी हुई हैं। पहले हैं इज़राइल के प्रधानमंत्री बेन्यामिन netanyahu और दूसरे हैं अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन। दोनों की टेंशन का मीटर लगातार रेड लाइन को पार करता जा रहा है। इस तस्वीर को लेकर खौफ बहुत ज्यादा है। hamas से 2.5 महीने से जारी जंग और hezbollah के बढ़ते हमलों के बीच अमेरिका के रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन इज़राइल पहुंच गए। यहां उन्होंने एक बार फिर दोहराया कि इस जंग में अमेरिका इज़राइल के साथ है। हालांकि उन्होंने इस पर कुछ भी नहीं कहा कि अगर hezbollah की तरफ से हमले तेज हुए तब भी वो इज़राइल का साथ देंगे।
Palestinian civilians in Gaza is both a moral duty and a strategic imperative. So we will continue to stand up for Israel's bedrock right to defend itself. And we will also continue to urge the protection of civilians during conflict and to increase the flow of humanitarian aid into Gaza.
एक तरफ hamas गाजा पट्टी में इजरायली सेना को कड़ी टक्कर दे रहा है, दूसरी तरफ लेबनान बॉर्डर पर hezbollah लगातार फायरिंग कर रहा है। ऐसे में सवाल है कि इजराइल के लिए अगला खतरा कौन सा आने वाला है। ये बात netanyahu अच्छी तरह से जानते हैं कि इस जंग में अमेरिका से भले ही उसको मदद मिल जाए, लेकिन युद्ध तो उसे खुद लड़ना होगा, मोर्चे पर उसके ही सैनिकों को तैनात होना होगा। इसलिए hezbollah की तरफ से हमले तेज होने के बाद netanyahu ने अपना वॉर ट्रायंगल तैयार कर लिया है। netanyahu के वॉर ट्रायंगल में सबसे बड़ा कोना गाजा में hamas का पूरी तरह खात्मा है। netanyahu के वॉर ट्रायंगल में दूसरा बड़ा कोना लेबनान में hezbollah का अंत है, जबकि netanyahu के वॉर ट्रायंगल का तीसरा सबसे खतरनाक कोना है सीरिया, जहां पर इजराइल की एयरफोर्स ने हमले तेज कर दिए हैं। ये तीनों जगह या देश इजराइल के बॉर्डर से लगे हुए हैं और इजराइल इन्हें अपने खिलाफ सबसे बड़ा खतरा मानता है। यही वजह है कि इजराइल साल के 12 महीने, महीने के 30 दिन और दिन के 24 घंटे युद्ध के मोड में रहता है। उसकी सेनाएं हमेशा एक्टिव रहती हैं, दुश्मनों को लेकर हमेशा चौकन्ना रहती हैं। अपने आसमान को सुरक्षित रखने के लिए अभी इजराइल के पास 4 लेयर में डिफेंस सिस्टम है। पहला है आयरन डोम, जो रॉकेट और विमानों को 70 किलोमीटर के दायरे में रोक सकता है। मिड सेगमेंट में दूसरा है डेविड स्लिंग सिस्टम, जो 250 किलोमीटर की रेंज तक मिसाइल या विमान का दुश्मन बन जाता है। Arrow 2 air defence system, इसकी रेंज भी 250 किलोमीटर तक है, लेकिन ये डेविड स्लिंग के मुकाबले में ज्यादा ऊंचाई पर जाकर आसमानी टारगेट को मार गिरा सकता है। और चौथा है एरो 3, जो 2.5 किलोमीटर से भी आगे के टारगेट को खत्म करता है। और अब यही एयर डिफेंस सिस्टम इजराइल का बैलिस्टिक मिसाइल को मार गिराने वाली गारंटी बन चुका है। अपने 4 लेयर डिफेंस के चलते ही netanyahu का जोश हमेशा हाई होता है। वो अपने दुश्मनों को जवाबी अंजाम भुगतने की धमकी देते हैं। गाजा में भी यही हुआ। 7 अक्टूबर को अटैक के बाद से गाजा पर इजराइल का हमला जारी है। युद्ध का अंत कब होगा ये फिलहाल कोई नहीं जानता, लेकिन जैसे जैसे युद्ध लंबा खिंचता जाएगा, मौत के आंकड़े भी बढ़ते जाएंगे, बर्बादी भी बढ़ती जाएगी।
फिलिस्तीन के स्वास्थ्य मंत्रालय की माने तो युद्ध में अब तक 19,400 फिलिस्तीनियों की मौत हो चुकी है। दूसरी तरफ इज़राइल के 129 सैनिकों की जान चली गई है। बर्बादी और तबाही के ये आंकड़े तब हैं जब इज़राइल फिलहाल एक मोर्चे पर जंग लड़ रहा है। अगर hezbollah से भी आर पार की लड़ाई हुई और इज़राइल को दो मोर्चों पर लड़ाई लड़नी पड़ी तो ये तय है कि बर्बादी और तबाही गाजा में हो रहे युद्ध से कहीं ज्यादा होगी।